दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह tarbuj ki kheti करने की सोच रहे हैं तो भाई आज का ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना चाहिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको जो प्लॉट आप फिलहाल वीडियो में देख पा रहे हैं, इस तरबूज के प्लॉट के बारे में कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। कौन से समय पर इस तरबूज की सीड सोविंग की गई थी, कौन कौन सी यहाँ पर वैरायटियों का सिलेक्शन किया गया है, कितने Fertigation करने पड़े हैं, कौन कौन से Fertigation यहाँ पे करने पड़े हैं, और उसके साथ ही मैं आपको जानकारी दूंगा इस तरबूज के प्लॉट में कौन कौन से Spray किए गए हैं, फलमक्खी के लिए कौन कौन से Spray किए गए हैं, और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि इस तरबूज से उसके बाद में हमें कितना उत्पादन मिला और कितना इससे मंडी भाव हमें मिला। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पे आपको खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियोज मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. तो दोस्तों जो प्लॉट आप वीडियो में तरबूज का देख रहे हैं, इस तरबूज की सीड सोविंग की थी हमने 28 दिसंबर 2021 को इसका सीड सोविंग हुआ था। और वैरायटियों की सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो जिस वैरायटी को फिलहाल आप वीडियो में देख रहे हैं, ये वैरायटी है सेमिनस की माधव वैरायटी, जिसको मैं सात आठ साल से लगातार यूज करता आ रहा हूँ। इसी वैरायटी का यहाँ पे सिलेक्शन किया गया है। वैरायटी की शेप और तरबूज का आकार और कलर आप देख पा रहे हैं, किस तरह का आकार है, किस तरह का कलर है। फ्रूटिंग भी आप आसानी से देख पा रहे हैं। लेकिन इस वीडियो में सिर्फ जो बड़े आकार के तरबूज हैं वही दिखाए गए हैं। छोटी तरबूज की जो कुछ फ्रूटिंग भी आपको दिखाई गई है, लेकिन वीडियो में आपको ज़्यादातर जो बड़े तरबूज जो बड़े आकार के हो चुके हैं वही आपको दिखाई देंगे। तो सेमिनस की जो माधव वैरायटी है इसका यहाँ पर सिलेक्शन किया है। 28 दिसंबर 2021 के आसपास इसको लगाया गया था और उसके बाद में लोटनल से इसको कवर कर दिया गया था सर्दियों में, क्योंकि उस समय टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होते हैं। हालांकि 28 दिसंबर के बाद में मतलब पाले वगैरह तो नहीं गिरे थे, पहले ही 2021 में पहले ही पाले गिर गए थे, उसके बाद में पाले वगैरह तो नहीं गिरे थे, उसके बावजूद भी टेम्परेचर जो थे वो काफ़ी कम थे, इसलिए यहाँ पर इस तरबूज को जो है लोटनल की सहायता से इसको जो है तैयार किया गया है। और उसके बाद में ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो शूट किया गया है मार्च के फर्स्ट वीक में। मार्च के पहले सप्ताह में तरबूज की जो अवस्था थी वो आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तरबूज का आकार लगभग डेढ़ से दो केजी का तरबूज का आकार हो चुका है। और उसके बाद में पंद्रह दिन के बाद में वीडियो बनने के लगभग पंद्रह दिन के बाद में हमारा जो तरबूज है वो लगभग Harvesting पे आ गया था। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें हुए Fertigation के बारे में। तो लगभग इसमें दोस्तों आठ से नौ Fertigation हुए थे एनपीके खादों के। उससे पहले बेसल डोज जो हमने डाले थे वो एक्स्ट्रा हुए थे, वो तो हमने बेसल डोज के रूप में अमूमन हम tarbuj ki kheti करते हैं तो डाल ही देते हैं, वो तो आपको भी डालने हैं। जैसे मतलब बात करें तो बेसल डोज की यूरिया आपको डालना होता है पचास के जी प्रति एकड़ के हिसाब से, तीस के जी एम ओ पी पोटास आपको डालना होता है प्रति एकड़ के हिसाब से। साथ ही आपको 25 से 30 केजी यूरिया भी आपको साथ में डालना होता है प्रति एकड़ के हिसाब से। पाँच से छः ट्राली सड़ी हुई गोबर की खाद भी इस समय हमने डाली थी। वो ज़मीन की तैयारियों के समय सारे खाद उर्वरक हमने डाल दिए थे। उसके बाद में पहला Fertigation इसमें तब किया था हमने जब हमारा तरबूज 20 से 25 दिन का हो गया था। लगभग जिस किसी भी तरह की सब्जियों की खेती अगर हम गर्मियों में करते हैं, यानी कि उस फसल के लिए अनुकूल मौसम के हिसाब से किसी तरह की सब्जियों की फसल को हम उगाते हैं, तो उसमें Fertigation 10-15 दिन की अवस्था में पहला Fertigation हो जाता है। लेकिन क्योंकि इसको सब सर्दियों में उगाया गया था, उस समय मतलब 10-15 दिन में ये पहले Fertigation के लायक नहीं होता है, क्योंकि सर्दियों में अगर हम सीड शोविंग करते हैं गर्मियों वाली फसलों की तो लगभग 8 से 10 दिन का समय तो इसमें जो है जर्मिनेशन में ही लग जाता है। उसके बाद में 10-15 दिन में इतनी ग्रोथ भी नहीं कर पाता है। तो लगभग जो है 25 दिन के आसपास जब हमारा ये प्लॉट हुआ था तब इसमें हमने पहला Fertigation किया था और पहले Fertigation में हमने लिया था एन पी के उन्नीस उन्नीस। तीन के जी प्रति एकड़ के हिसाब से इसमें हमने एन पी के Fertigation किए थे। और उसके बाद में दूसरा Fertigation हमने तब किया था जब हमारा तरबूज जो है 35 से 40 दिन का हो गया था। क्योंकि दोस्तों सर्दियों में प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो थोड़ी कम होती है, लोटनल के अंदर उतनी ग्रोथ नहीं हो पाती है क्योंकि मौसम उसके अनुकूल नहीं होता है, टेम्परेचर काफ़ी कम होते हैं। इसलिए दूसरा Fertigation भी इसमें हमने जब हमारा तरबूज 35 से 40 दिन का हो गया था तब भी हमने इसमें जो Fertigation दूसरा किया था वो भी एन पी के उन्नीस उन्नीस का लिया था, ताकि थोड़ी सी ग्रोथ तरबूज की ओर हो जाए। और उसके बाद में जब हमारा तरबूज जो है 45 से 50 दिन का हो गया था तब इसमें हमने तीसरा Fertigation एन पी के बारह इकसठ जीरो का किया था, जो कि फ्लोरिंग के दौरान किया जाता है। उस समय इसमें हमने तीसरा Fertigation किया था। और उसके बाद में एक इसमें हमने इंसेक्टिसाइड का जो है स्प्रे भी किया था। उस समय हमारे जो तरबूज का लोटनल जो है वो हट चुका था, क्योंकि लोटनल तो 25 जनवरी के आसपास हट ही जाता है। लगभग फरवरी के फर्स्ट वीक में हमने जो है लोटनल इसका हटा दिया था। और उसके बाद में लोटनल हटाने के 7-8 दिन बाद में ही हम इसमें हमने पहला स्प्रे कर दिया था। पहले स्प्रे में हमने लिया था इमिडाक्लोप्रिड 70% में आता है, ये हमने इंसेक्टिसाइड लिया था। और इसके साथ में हमने फंगिसाइड जो लिया था वो कार्बनडाजिम और मैनकोजेब का जो कॉम्बिनेशन आता है, यूपीएल कंपनी का साफ जो पाउडर आता है, उसका हमने फंगिसाइड लिया था। ये दोनों एक साथ ही इसका हमने स्प्रे किया था। और उसके बाद में चौथे Fertigation की दोस्तों हम बात करें तो चौथा Fertigation हमने तब किया था जब हमारे तरबूज के प्लॉट में छोटे-छोटे आकार के कुछ-कुछ फल दिखाई देने लग गए थे, यानी जब फ्रूटिंग अवस्था में हमारी तरबूज की फसल आ चुकी थी उस समय हमने जो है इसमें चौथा Fertigation किया। और चौथे Fertigation में हमने लिया एन पी के जीरो बावन चौंतीस। ये Fertigation चौथा Fertigation हमने फ्रूटिंग के दौरान किया था। और इसकी खुराक की यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये भी हमने तीन के जी प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी खुराक रखी, क्योंकि दोस्तों एन पी के जीरो बावन चौंतीस में बावन परसेंट फॉस्फोरस होता है और चौंतीस परसेंट इसमें पोटेशियम होता है। इसकी वजह से जब हमारा तरबूज या किसी भी तरह की सब्जियों की फसल जब फ्रूटिंग की अवस्था में आती है उस समय अगर हम जीरो बावन चौंतीस का Fertigation करते हैं तो उसमें बावन परसेंट फास्फोरस होने की वजह से हमारे तरबूज या किसी भी तरह की सब्जियों के प्लांट की जड़ों का विकास अच्छे से होता है, जिससे हमारी फसल में जो है फ्लोरिंग की संख्या ज़्यादा देखने को मिलती है और साथ ही फ्रूटिंग भी हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। साथ ही फ्रूटिंग कई बार झड़ जाती है या ख़राब हो जाती है तो फ्रूटिंग वगैरह हमारी ख़राब भी नहीं होती है। इसलिए दोस्तों अगर आप तरबूज की खेती कर रहे हैं तो जब आपकी तरबूज की फसल फ्रूटिंग अवस्था में आती है, फ्रूटिंग अवस्था में आते ही, ऐसा नहीं कि फ्रूटिंग अवस्था में आने के बाद अगर आप ये Fertigation कर रहे हो, फ्रूटिंग अवस्था में जैसे ही आपकी फसल आए उसी समय आपको जीरो बावन चौंतीस का Fertigation कर देना होता है। जीरो बावन चौंतीस को आप स्प्रे के माध्यम से भी दे सकते हो। अगर आप स्प्रे के माध्यम से दे रहे हो, अगर आपके पास ड्रिप इरिगेशन की व्यवस्था नहीं है तो आप जो है 80 से 90 ग्राम प्रति 15 लीटर स्प्रे टैंक के हिसाब से इसकी खुराक रख के आप इसका स्प्रे भी कर सकते हो। लेकिन अगर आप Fertigation के द्वारा ये खाद देते हैं तो उसके रिजल्ट जो है वो थोड़े धीरे ज़रूर मिलते हैं, लेकिन लंबे समय तक ये काम करती रहती है और लंबे समय तक आपके प्लांट को मिलती रहती है और रिजल्ट भी इसके काफ़ी अच्छे मिलते रहते हैं। लंबे समय तक इसके रिजल्ट मतलब मिलते रहते हैं अगर आप ड्रिप इरिगेशन की सहायता से इसका Fertigation करते हो। दोस्तों उसके बाद में जैसे ही आपकी तरबूज की फसल फ्रूटिंग अवस्था में आती है उस समय एक चीज़ की आपको और ध्यान रखना है, क्योंकि तरबूज की फसल से अगर आपको अच्छा उत्पादन लेना है तो भाई यहाँ पे आपको तरबूज की फसल जैसे ही फ्रूटिंग अवस्था में आती है तब आपको बहुत सारी सावधानियाँ रखनी पड़ती हैं। तो दोस्तों जैसे ही आपकी तरबूज की फसल फ्रूटिंग अवस्था में आती है, एन पी के जीरो बावन चौंतीस के Fertigation के साथ ही आपको जो है एक स्प्रे भी यहाँ पर निकालना पड़ता है, क्योंकि फ्रूटिंग के दौरान फल मक्खी का अटैक बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तरबूज की फसल का सबसे घातक रोग अगर माने तो यही जो है फल मक्खी जो होती है, यानी फ्रूट फ्लाई जो होती है, इसी की वजह से मतलब ज़्यादा नुकसान होता है। तो इसका हमें सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। फ्रूटिंग की अवस्था में आते ही तरबूज में जब तक फ्रूटिंग लगती रहती है, जब तक हमें मतलब उत्पादन नहीं मिल जाता है, तब तक हमें सात आठ दिन के अंतराल से फल मक्खी के लिए जो है इसमें स्प्रे वगैरह निकालते रहने पड़ते हैं। इसके लिए हमने जो स्प्रे काम में लिया था वो लिया था बायर कंपनी का सोलोमोन नाम करके स्प्रे आता है, जिसमें बीटा साइफ्लूथ्रिन साथ ही एमिडाक्लोप्रिड होता है। दोस्तों बायर कंपनी के सोलोमोन में एमिडाक्लोप्रिड की मात्रा होती है 19.8% और बीटा साइफ्लूथ्रिन की मात्रा होती है आठ पॉइंट उनचास परसेंट, जो कि आपके जो रस चूसने वाले कीट हैं उनकी भी रोकथाम करता है। साथ ही आपकी जो फ्रूट फ्लाई की वजह से नुकसान होता है, यानी कि फ्रूट फ्लाई को भी ये अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेता है। मैं काफ़ी सालों से जो बेल वर्गीय सब्जियां हैं उनकी खेती कर रहा हूं और बेल वर्गीय सब्जियों में सभी तरह की सब्जियों में फल मक्खी का जो अटैक है वो सबसे ज़्यादा देखा जाता है। तो सोलोमोन का जो रिजल्ट मुझे लगा फल मक्खी की रोकथाम के लिए वो सबसे बेस्ट लगा, तो मैं हर साल जो है सोलोमोन का इस्तेमाल करता हूँ। शुरुआत में जब आपकी फसल फ्रूटिंग अवस्था में नहीं आती है उस समय आप जो है एमिडाक्लोप्रिड वगैरह या थाइमाथोक्सम वगैरह इस तरह के जो इंसेक्टिसाइड है उनका स्प्रे कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी तरबूज की फसल में या किसी भी तरह की फसल में माहू यानी अड़ वगैरह का प्रकोप नहीं होता है। साथ ही वाइट फ्लाई वगैरह या थ्रिप्स वगैरह रस चूसने वाले मतलब जितने भी कीट हैं उनकी रोकथाम के लिए आप इस तरह के स्प्रे निकाल सकते हैं। लेकिन जैसे ही आपकी तरबूज की फसल या किसी भी तरह की फसल जो है फ्रूटिंग अवस्था में आती है तब आप जो है विटासाइफ्लूथ्रिन और एमिडाक्लोप्रिड रासायनिक संगठन का कोई भी इंसेक्टिसाइड ले सकते हैं। बायर कंपनी का सोलोमोन भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको जो है तरबूज की फसल में एक Fertigation और करना पड़ता है। जैसे ही आपकी तरबूज की फसल में एन पी के जीरो बावन चौंतीस का आपने Fertigation कर दिया, उसके बाद में आपको जो है इसमें कैल्शियम और बोरान की मात्रा देनी होती है, वो भी हमने दिया था। और उसके बाद में कैल्शियम और बोरान की मात्रा देने के बाद में आखिरी Fertigation जो आपको करना पड़ता है वो करना पड़ता है एन पी के जीरो जीरो पचास। दोस्तों एन पी के जीरो जीरो पचास में नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा नहीं होती है, सिर्फ जो है आपके पोटेशियम की मात्रा होती है, यानी पचास परसेंट इसमें पोटेशियम होता है, जिसको हमारी तरबूज की फसल को इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। यानी कि साइज बढ़ाने का काम करता है, आपके तरबूज के फल को जो है चमकदार और आकर्षक बनाता है। इसलिए आपको तरबूज की फसल जब आपकी पकने में आ जाए उस समय आपको जो है यानी कैल्शियम और बोरान एन पी के जीरो बावन चौंतीस ये सारे Fertigation होने के बाद में आखिरी Fertigation में आपको एन पी के जीरो जीरो पचास का Fertigation करना होता है। ये Fertigation कंप्लीट होने के बाद में लगभग पंद्रह से बीस दिन बाद में आपकी फसल जो है वो Harvesting पर आ जाती है। वैसे ही दोस्तों हमारी ये तरबूज की फसल लगभग बीस बाईस मार्च के आसपास Harvesting पे आ गई थी। ये सारे Fertigation इसमें हमने कर दिए थे। जो Fertigation और जो Spray मैंने आपको बताए हैं वही Spray किए हैं, वही इसमें Fertigation वगैरह किए गए थे, वही बेसल डोज के रूप में इसमें खाद उर्वरक डाले गए थे। उसके बाद में दोस्तों लगभग बीस मार्च के आसपास ये तरबूज का प्लॉट हमारा Harvesting पे आ गया था और उस समय इस तरबूज के हमें जो मंडी भाव मिले थे वो सोलह सत्रह अठारह रुपये तक मिल गए थे। लगभग पूरे मार्च महीने में जो है हमें लास्ट जो आखिरी सप्ताह की बात करें तो लगभग आखिरी में जो है इसके मंडी भाव हमें पंद्रह रुपये तक मिल गए थे। हालांकि पंद्रह सोलह सत्रह अठारह रुपये के जो मंडी भाव थे वो हमें मतलब पाँच छः दिन के लिए ही मिले थे, लेकिन उसके बाद भी जो पंद्रह अप्रैल तक इसके मंडी भाव हमें काफ़ी अच्छे मिलते रहे थे और पंद्रह अप्रैल तक इस तरबूज के प्लॉट का पूरी तरह से Harvesting कंप्लीट हो गया था। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि तरबूज के इस एक एकड़ प्लॉट से हमें उत्पादन कितना मिला था। तो भाई यहाँ पर हमने सेमिनस की माधव वैरायटी का सिलेक्शन किया था और उसके बाद में एक एकड़ से यहाँ से हमें लगभग दो सौ अस्सी से लेकर दो सौ नब्बे क्विंटल तक इसका उत्पादन मिला था। और मंडी भाव दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिए थे कि यानी कि लास्ट में इसके हमें सोलह सत्रह अठारह रुपये तक के शुरुआत में मंडी भाव मिल गए थे, यानी कि तेरह रुपये से लेकर और सत्रह अठारह रुपये तक इसको हमने बेचा था। और टोटल इनकम की बात करें तो लगभग तीन लाख रुपए का एक एकड़ से इसका टोटल उत्पादन हमारा हुआ था, जिसमें लगभग पचास हज़ार रुपये हमारा खर्चा हो गया था। खर्चा लोटनल का नहीं जोड़ के बता रहा हूँ मैं, केवल प्लास्टिक मल्च बीज वगैरह और Fertigation Spray वगैरह का बता रहा हूँ, क्योंकि लोटनल हमने काफ़ी पहले खरीद लिया था। तो लगभग जो है पचास हज़ार रुपये का खर्चा अगर हम निकाल भी देते हैं तो लगभग ढाई लाख रुपए का शुद्ध मुनाफा इससे हमें हो गया था। आप भी अगर tarbuj ki kheti कर रहे हैं दोस्तों तो आप बताए गए तरीके से, बताए गए Fertigation, बताए गए Spray करके और आप अपने तरबूज की फसल से काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। आज के वीडियो में दी गई जानकारियाँ कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।